हम 20,000 रुपे आ गए अब क्या होगा मैंने तो पहले का था नहीं मिला पुनीद मैं इतनी उमीद थी मेरे को इतना अच्छा पैसा मिलना था उस प्रोजेक्ट के लिए हमारी सारी टेंशन दूर हो जाती वह खोई वह पैसे रेकाबर करने का बस गहीं कि एक तरिकार मलब 25,000 रुपे का लॉस मुझे नहीं पता फोन में जल्दी टूंडो मेरी एक बहुत जरूरी प्रेजेंटेशन है मेरी मीटिंग है मैं देखती हूं सुन तो ने मुझे जिस आपके बार में बताया था ना वो उस आपकी ने तो बार दिमाट करे अ अनान्या ये तो मेरी कपट से इतने सारे पैसे क्यों निकाल रहे हो वो पापा मुझे ना थोड़े पैसे की जरत थी इसलिए थोड़े पैसे ये थोड़े पैसे हैं ये पूरे 50,000 रुपे है अनान्या मुझे सच सच बताओ ये सब क्या हो रहा है वो अक्चिली वो अनान्या जो भी बात है हमें बताओ अगर मैंने लोगों को सच बता दिया तो बहुत करबड हो जाएगी कोई बहुत भाना ही ऑनान्या थोड़े अनान्या मुझे ठीक से बताओ ये तुम क्या बोले जारी हो तुमने क्यों लिये 50,000 रुपे वो जो है मे से रेंच कर सखूँ तो उनकी बहुत हैल्प हो जाएगी बेटा अगर यही बात थी तो तुमने पर पहले क्यों नहीं बताया अरे बेटा अपने फ्रेंड की मदद करना तो बहुत अच्छी बात है अगर मुसीबत के टाइम पर दोस दोस के काम नहीं आएगा तो कौन आए पैसो की जुरत है हां यह ठीक रहेगा अगर उसकी जुरत नहीं है क्यों बेटा वो उसकी बापाना होस्पितल में होते हैं तो फोन नहीं होथा पाएगे अ यह बात भी है तो ऐसा करें हम उनके घरी चलते है सान्या के और तो तुम उनको अपने हाथ से खुदी पैसे दे नहीं पापा उसकी सरथ नहीं है मैं खुद चली जाओंगी अरे खुद कैसे चली जाओगी तुम खुद इतनी चोटी हो केली कैसे जाओगी कल सुबा पापा के साथ चली जाना ओके यह नान्या कुछ अजीव सा भीएव नहीं कर रही हां लगा तो मुझे भी ऐसे ही पर शायच सान्या के लिए परिशान हो जाओ अरीजी आप पापा की तबत से पैसे निकाली है नहीं यान गर्बर हो गई क्या गर्बर हो गई अब पापा के पास ही पैसे है अब मुझे कल जाना है उनके साथ सान्या के घर पैसे देने अब हम क्या करें मैं सान्या को कॉल करती हूँ और रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो भी हमारे इस नाटक में हमारा साथ है हेलो सान्या तुने अपने सच्छों पाने के लिए मेरे जानी को बिमार कर दिया I am so sorry सान्या पर उस ताइम मुझे कुछ समझ ही नहीं आया और इस मुसीबत में मैंने सोचा बस तू ही है जो मेरे साथ दे सकती है तो अब तो मुझसे क्या बनाना चाहती है कल मैं और पापा तेरे घर आ रहे हैं तो पचास हजार रुपे दे रहे हैं तो उसके बाद वो पचास हजार रुपे रख लिए हो और उसके बाद मैं तुझसे वो पचास हजार रुपे लेने आ जोगी ठीक है दिदी दिदी अभी मेरे ममा बापा को बात करते में सोचा है पापा ने आपने बैंक गी फोर्टल में कोई क्वेरीड आगी है क्या... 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 हाँ.... हाँ आप अगर वैंक स्डीटमेंट चेक कर ली तो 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 बहुत बुरोंगा बहुत बड़ी problem हो जाएँ की दीदी आप स्वाथने दीदी को चॉल करके बोल दो कि अम आज ही पैसे लेने आरहे है हाँ बोल तो दूंगी पर पैसे रेने जाएंगे कब त्यूशन बंक करके ठीक है सान्या फोन ने उठा रही ऐसा करो आप मेरे फोन से कॉल करके ट्राइ करो हेलो हेलो सान्या कॉल अनान्या हाँ बोल जो मैंने ते को उस दिन पचास हजार रुपे दिये दिना बो तो निकार के रख लियो मैं और मेरे सिस्टर अज लेने आएंगे कॉल से पचास हजार रुपे कॉल से पचास हजार रुपे कॉल से पचास हजार रुपे तुमने तु मुझे कोई पैसे नहीं दिया सान्या! ये तु क्या कहरे है? मेरे पैसे का है? मेरी ममा पापा को दे दी है मैंने उन्हे बोल के दिया कि मैंने ये पैसे गेम में जीते है और मेरे सारा लॉस रिटावर हो गया क्या हो दिदी? शनाया, हम बहुत बूरी तरह से फर्ष चुके हैं लेटर हलो हलो सर, मैं बेंक से आपका रिलेशन्शिप मैनेजर बोल रहा हूँ हाँ जी, बोलिये सर, हमारी कोटिप पे आपकी रिक्वेंस आई वीटी आपको कुछ डिसकस करना है अरे हाँ, क्या आप मुझे मेरे लास्ट मन की ट्रांजेक्शन्स की डिटेल दे सकते हो शूर सर, सो आपकी लास्ट मन की ट्रांजेक्शन्स कुछ इस तरह है क्या, मेरे अकाउंट से पच्चास हजार रुपे डिटक्ट हुए लेकिन मैंने तो एसी कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं की बट सर आपकी सारी ट्रांजेक्शन ओटी बी की हल्प से ही हुई है हो सकता है आपकी फैमली में किसीने की हो लेटर रमनीक में खोना शायद पता ही प्रांजेक्शन किसने करी है किसमें करी है आप एक बारी ना सान्या के पापा को कॉल करके कनफर्म करो कि उसकी दाड़ी की तिबे सच में खराब है उनीक तुम अनान्या पे शक कर रही हो रमनीक I hope मैं गलत हूँ मेरा श्रत गलत हो मगर आपकी कॉल करो करो ना प्लीज कॉल करो ठीक है हलो अनान्या शनाया अनाया, अनाया? अजी बाप अन्जी अनाया, पहले तुमने 50,000 रुपे अपनी गेम में गवा दिये और आप 50,000 रुपे तुमारी फ्रेंड ने तुमारे साथ प्रॉड करके रख लिए अले, सान्या के बापा की तो कोई बात नहीं सान्या के पापा से मैं वाद करके बच्छा सजार पे तो वापस ले लूँगा लेकिन वो गेम के पैसे अरे बच्चों ओ गेम नहीं वो एक जुआ है जुआ लेकिन पापा हमें लवा कि हम गेम खेल के पैसे कमाएंगे फिर हम अपनी पसंद की चीजे खरी देंगे हां जी हमारी फैंस के पास इत्य संदर संदर एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव गेम्स है ड्रेसेज है पर वो सब कुछ देनी के लिए आप दें तो हमें मना ही कर दिया बेटा ज़रूरी थोड़ी है जो किसी और के पास हो तुम्हारे पास भी हो और अगर तुम पैसे कमाना ही चाते थे तो जुआ खिलके क्यों कोई अच्छा काम करके किसी और तरीके से पैसा कमा लेते हैं लेकिन पापा हमें लगा है पैसे कमाने का एजी तरीका है शनाया बेठा पैसे कमाने का कोई भी एजी तरीका नहीं होता तुम लोगों ने पापा को नहीं देखा, कितनी महनत करते हैं, रात रात भर बैट के अपनी प्रेसेंटेशन बनाते हैं, इतने प्रोजेक्ट के लिए ट्राइ करते हैं, इतनी महनत करने के बाद भी कई बारी वह प्रोजेक्ट हाथ से निकल चाता है, पर कोई बात नहीं, फ पिर तुम्हें लाना चाहता है कि तुम ज़्यादा पैसे जीतो अगर तुम पैसे हार जा तो फिर तुम सोचते हो कि हमारे पैसे रेकावर कैसे होंगे बेटा यह जुआ है जुआ, यह जुआ किसी काना हुआ वियार ब्यवरी सॉरी पापा हम आगे से गेम कभी लिखे रहेंगे इन फैक अब मैं अपने फोन से गेम डिलीटी कर दूँगी ये हुईना बाद टांक्यू सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए अनान्या वर्सिस शिनाया हैंड राइडिंग चालेंज लाइव हो चुका है हमारे चैनल आरेस 13डरीं व्लॉक्सहे सब्सक्राइब का।